Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है, क्योंकि अर्निंग सीजन यानी कि रिजल्ट आउट हो रहे हैं कंपनीज के एक के बाद एक। लेकिन जब रिजल्ट आउट होते हैं तो बहुत सारे रिटेल निवेशक, मैं फिर से रिपीट करूंगा इस टर्म को, रिटेल निवेशक यानी कि छोटा निवेशक जो कि स्मार्ट मनी की अंडरस्टैंडिंग नहीं रखता है। देखिए जो स्मार्ट मनी की अंडरस्टैंडिंग रखते हैं डेफिनेटली मैं उनको रिटेल नहीं कहूंगा, रिटेल कह सकते हो, retail with the understanding of order flow, with the understanding of smart money concepts, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उन लोगों का जो कि स्मार्ट मनी के बारे में जानते हैं, उनके फ्लो को समझते हैं, वो डेफिनेटली उनका ये क्वेश्चन नहीं होगा कि रिजल्ट तो बहुत अच्छा आया फिर भी स्टॉक में भारी गिरावट आई। लेकिन हाँ, बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन होता है डेफिनेटली। आज की डेट में भी हमारे पास भी बहुत सारे कमेंट्स आए थे इससे रिलेटेड। तो आज आप इसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें सीखने वाले हो और समझने वाले हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। अब सीधे आपको लेके चलते हैं HDFC bank का। आपने सैटरडे को नतीजा देखा, बहुत ही जबरदस्त, अमेजिंग मैं कहूंगा, बिल्कुल अद्भुत। ये देखिए जरा किस तरीके से क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 22, ये देखिए अब आप क्वार्टर टू के प्रॉफिट अमेजिंग 15% क्वार्टरली बेसिस पे, अगर ईयरली बेसिस पे देखोगे तो 18% का जंप। आप कहोगे भाई इतना बढ़िया प्रॉफिट, इतनी बढ़िया रेवेन्यू ग्रोथ, ये फिर भी, फिर भी स्टॉक डाउन गया। चलिए ये सब छोड़िए, डी मार्ट की बात करते हैं। डी मार्ट के नंबर्स को देखिए, बहुत ही बेहतरीन नंबर्स, अमेजिंग नंबर मैं कहूंगा। फिर भी आप कहोगे यार ये क्या हुआ, ये स्टॉक फिर भी नीचे गिर गया। अगर आप दोनों की हालत देखो आज की डेट में, ये आपके पास डी मार्ट का स्टॉक है, कितनी बड़ी, कहाँ गया था गैप अप के साथ, उसके बाद कहाँ आ गया नीचे। आपको अगर इतना बड़ा फॉल डी मार्ट के शेयर में, और फिर से दिखाऊंगा आपको HDFC का बैंक का, आप देखिए 1720, यहाँ 1650 के 1660 के अराउंड। आपको यार ये हो क्या रहा है, ये कैसी चीजें हो रही हैं, ये अच्छे अच्छे स्टॉक्स ऐसा कैसे परफॉर्म कर रहे हैं। अब मैं आपको आगे का बात बताता हूं। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात, आप भला मानो या बुरा मानो, आपने इंफोसिस का, इंफोसिस का इनसाइडर ट्रेडिंग का केस सुना होगा। तो क्या आपको लगता है कि किसी भी बैंक का, किसी भी बड़े नाम का, बड़े स्टॉक का इस तरीके से रिजल्ट आएगा तो वो, वो बड़े एनालिस्ट से छुपा रह सक-, रह सकता है? जरा सोचिए। हर कोई बड़े जो स्मार्ट मनी होती है वो एक एक रुपया कहाँ खर्च हो रहा है उस स्टॉक का, कहाँ से प्रॉफिट आ रहा है, कितना प्रॉफिट आ रहा है। हमने लास्ट टाइम पे वीएसटी टिलर की बात करी थी जब वो 1800-1700 की रेंज में चल रहा था और पिछले कुछ क्वार्टर में लगातार सेल्स के नंबर बढ़िया थे, तो बढ़िया रिजल्ट आने वाला था, तो सीधे 3000 का टारगेट आपको दिया था, तो कहाँ तक वो गया था उस टाइम पे आपने देखा होगा वीएसटी टिलर। लेकिन अगर आप देखोगे क्या ये नंबर्स आपको लगता है कि ये नंबर्स, मतलब मैं ये कहूंगा कि कैलकुलेशन से पीछे रह गए होंगे स्मार्ट मनी के? तो अगर आप अपने आप को ये स्मार्ट मनी बड़े निवेशकों बड़े निवेशकों से ज़्यादा मैं कहूँगा इनके फ्लो को नहीं समझते हो। देखिए इनके फ्लो को अगर आप नहीं समझते हो तो बहुत खतरनाक सिचुएशन में, बहुत ही डेंजरस सिचुएशन में आप पड़ जाते हो। अगर सोच लो आपने खरीदा होगा ये, ये जंप कर रहा है, आपने खरीदा होगा ये 1720 की रेंज में, 1700 की रेंज में, ऑल्दो आपको गया ये तो बहुत ही अच्छा प्राइस है, बहुत ही सस्ते में मुझे मिल गया, आप ये सोच रहे होंगे। तो सोचिए उसके बाद जब ये नीचे आएगा फिर आपका हो गया नहीं निकल जाता है, अरे तो नीचे गिरने लग गया। क्यों? क्योंकि आपका डिसीजन वो स्टेबल नहीं है। आप कर क्या रहे हो आपको पता नहीं है। अगर आप एंटर कर गए हो तो आपका लॉस कितना होगा वो आपको पता नहीं है, कि मैक्स लॉस कितना आप अफोर्ड कर सकते हो वो आपको पता नहीं है। तो एक्चुअली गलती रिजल्ट की नहीं है, गलती किसी ऑपरेटर मैं कहूँगा या बड़े निवेशक की नहीं है, गलती हर किसी चीज, मान लो इस चीज को मान लो, कभी भी Stock Market में आपको बड़ा लॉस होता है तो उसके पीछे कोई कारण नहीं होता, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण आप खुद होते हो। ये बहुत ही कड़वी सच्चाई है। जिस दिन आप इसको समझने लग जाओगे उस दिन आप रियलिटी का एहसास करने लग जाओगे, और जिस दिन आप रियलिटी का एहसास करने लग जाओगे तब आप अपनी गलती सुधारने की कोशिश करोगे। समझो इस पार्ट को, अपनी गलती जब सुधारने की कोशिश करोगे तो डेफिनेटली मुझे ये पता है कि हाँ प्रॉफिट तो सेकेंडरी है, लेकिन आप बड़ा लॉस नहीं करोगे। समझिए इस बात को, आप बड़ा लॉस नहीं करोगे। अभी इन दोनों स्टॉक्स को हम देखेंगे, समझने की कोशिश करेंगे क्या ये बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी थी। अब आप सोचिए, चलिए डी मार्ट के स्टॉक को देखिए कितनी बड़ी ये गिरावट आई। अब मैं अभी मंथली, वीकली और डेली टाइम फ्रेम पे हूं। अब जरा सोचिए डी मार्ट के स्टॉक को ही मैं देखूंगा, हम मंथली पे कहां पे हैं, ऑलमोस्ट 90 के आरएसआई पे। हम वीकली पे कहां पे हैं, आप कहोगे डबल टॉप बना रहा है आरएसआई, देख रहे हो क्लियरली कहां पे है, बहुत ही आसमान पे। हम डेली पे कहां पे हैं, बिल्कुल 90 आरएसआई पे। क्या इस, इस सिचुएशन पे जहां पे मूविंग एवरेज से इतनी दूरी बन रही है आप लॉन्ग टर्म के लिए खरीदोगे? आप कहोगे नहीं। आपका सीधे सीधे आंसर होना चाहिए नहीं, we will wait for the correction. मैं आपको हमेशा कहता हूं always the value buy is always near to the that near to the moving average, 20 EMA, 50 EMA, इसके नियर वैल्यू जोन होता है। वैल्यू जोन, अंडरस्टैंड दिस। और उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम पे मान लो अगर वीकली दूर निकल गया, जैसे कि वीकली यहाँ पे दूर है लेकिन डेली का वैल्यू जोन यहाँ पे है, and your goal should be on the basis of that time frame. समझ रहे हो इस पार्ट को? हमेशा देखिए, अगर मैं बात करूं यहाँ पे डी मार्ट का स्टॉक में इस रेंज में आपके लिए वीडियो लेके आया था लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के लिए, वीकली के हिसाब से अट्ठाईस सौ उनतीस सौ के रेंज में अगर आपने वीडियोस देखे होंगे। क्यों? आरएसआई सुपर मोमेंटम एरिया और ये आपका मूविंग एवरेज के बहुत ही नियर, मतलब ये लॉन्ग टर्म, ये लॉन्ग टर्म की अपॉर्चुनिटीज है, ये लॉन्ग टर्म की अपॉर्चुनिटीज है, ये बिल्कुल भी नहीं है ना वीकली के हिसाब से, ना डेली के हिसाब से, ना ही मंथली के हिसाब से। जरा सोचिए कितना बड़ा आप रिस्क ले रहे हो। और इंपॉर्टेंट पार्ट, जब आप इन एरियाज में खरीदते हो, क्या आपने सोचा है कभी आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, आप कितना रिस्क लेना चाहते हो। हाँ, अगर यहाँ पे 4400 पे आप एंटर कर रहे हो तो आपके पास पता है कि आपको इससे नीचे जाएगा तो आपका प्लान फेल, आप निकल जाओगे। ये देखिए सुपर मोमेंटम एरिया, पता है ना आपको कि भाई इससे अगर प्लान फेल हो गया इस एरिया में तो आप निकल जाओगे। क्या यहाँ पे आपका कुछ प्लान था कि कहाँ पे निकलोगे? आप कहोगे अब इसका ये मतलब नहीं है और दूर नहीं भाग सकता, ये भाग सकता है, कितना भी भाग जाए, लेकिन आपका कितना रिस्क है ये समझिए। कोई किस तरीके की स्ट्रैटेजी बना रहा है, मैं कहूँगा ये टोटली आपके लिए वेस्टेज है, लेकिन आपकी क्या स्ट्रेटेजी है, आप क्या करना चाहते हो वो आपको पता होना चाहिए। टिप्स के भरोसे बिल्कुल मत रहिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात, टिप्स के भरोसे बिल्कुल मत रहिए, आपकी लर्निंग ही आपकी प्रायोरिटी है। जरा देखिए, जब हम बार बार कहते हैं ना आपको सुपर मोमेंटम एरिया, ये मंथली के सुपर मोमेंटम एरियाज है, देखिए क्या इंपॉर्टेंट है कि नहीं है ये मंथली के सुपर मोमेंटम है, ये वीकली के सुपर मोमेंटम एरियाज देखिए, आप कहोगे हाँ यार, ये देखिए वीकली के सुपर मोमेंटम एरिया। तो अंडरस्टैंड these basic things. अब देखिए, अब मुझे आप खुद बताइए कि मूविंग एवरेज से इतनी दूर, आरएसआई बिल्कुल 90 को टच करता हुआ, एक पे नहीं तीनों टाइम फ्रेम पे। चलिए अगर मंथली ऊपर होता, वीकली पे ये थोड़ा 60 के एरिया, जो हम रेंज शिफ्ट की बात करते हैं, एंड्रू कार्डवेल जी के कॉन्सेप्ट्स की बात करते हैं रेंज शिफ्टिंग की, क्या ये उस हिसाब से भी कहीं पे भी फिट बैठ रहा है? नहीं बैठ रहा है। इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि प्राइस एक्शन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नहीं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप क्या करना चाहते हो, आपका गोल क्या है, on the basis of your goal your actions will be defined, on the basis of your goal your risk management will be defined. सारी स्ट्रेटेजीज आपके गोल के बेसिस पे होती है कि आपका कौन सा टाइम फ्रेम आप यूज कर रहे हो। तो इसीलिए हमेशा मैं आपको कहता हूं कि टिप्स को भी अगर आप देखते हो तो उसको समझिए। अब HDFC bank, जैसा कि मैंने कहा आपको कि स्मार्ट मनी ऑलरेडी इसको यहां तक लेके जा चुके हैं। देखिए बिल्कुल मूविंग एवरेज से दूरी बन चुकी है। इसका ये मतलब नहीं भाग नहीं सकता, भाग सकता है, but where is your risk. ये देखिए अगर आप यहां पे एंटर कर रहे हो इन एरियाज में 1600 की रेंज में, इवन इन इन एरियाज में भी आप एंटर कर रहे हो, आपको पता है आपका स्टॉप लॉस कहां पे है। और डेली पे ये मूविंग एवरेज से थोड़ा पास है, वीकली पे दूर चला गया है, तो इस हिसाब से। लेकिन अब देखिए ये नीचे गिरा, जिसने 1700 के लेवल पे एंटर किया होगा, या तो छोटे टाइम फ्रेम वाइज वो अपना जो है स्टॉप लॉस उसका हिट होकर निकल गया होगा, कोई दिक्कत बा-, वाली बात नहीं, उसको बहुत कम लॉस होगा। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से सोच रहे हो, आप करेगा नहीं यहीं पे मैं एंटर करूंगा, तो जरा सोचिए कितना रिस्क आप ले रहे हो, ये आपको पता ही नहीं है। This is most important thing. और आप अगर तसल्ली से देखोगे कि प्राइस को ये स्मार्ट मनी जब काम करती है ना, आप सोचोगे रिजल्ट आया है, आप सोचोगे रिजल्ट अच्छा आया है, आप सोचोगे कि स्टॉक भागेगा। स्मार्ट मनी बिल्कुल वैसे ही एक्ट करती है, वो स्टॉक को भगाते हैं।
आप सोचोगे स्टॉक छूट गया कि भाई मेरी तो गाड़ी छूट गई, चलो 1700 पे खरीद लो, 1720 पे खरीद लो। आपने प्लान बनाया होगा कम पे खरीदने का, लेकिन ये तो गाड़ी छूट गई, इस चक्कर में आप भावनाओं में बह जाते हो और उसके ऊपर वाली बाइंग पे कर देते हो। और स्मार्ट मनी तो यही चाहता है, उसको तो माल चिपकाना है, बेचना है, तो उसको बायर्स चाहिए, तो वो आपकी सोच के हिसाब से आगे बढ़ता है। तो रिटेल के कॉन्सेप्ट और स्मार्ट मनी के कॉन्सेप्ट में यही होता है। आप देखिए सपोर्ट को ब्रेक किया जाता है, हल्का नीचे ले जाया जाता है, आप सोचते हो सपोर्ट टूट गया है, वो नीचे जाएगा और वहां से जितने भी स्टॉप लॉसेस है उनको लेके वापस भाग जाएगा। आप सोचोगे सपोर्ट टूट गया, ये तो नीचे चला गया, अब तो हम निकल जाते हैं। ये समझिए इस पार्ट को, वो वापस यू टर्न ले लेगा। लेकिन जब आप स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करते हो तो आपको पता है एक पॉसिबल सिनेरियो ये भी है, आपको पता है कि एक पॉसिबल सिनेरियो ये भी है, स्मार्ट मनी इसको ऊपर ले जाके नीचे लेके आ जाएगा। सोचिए इस बात को और समझिए। तो एक इस एंगल से भी सोचना स्टार्ट कर दीजिए from the smart money point of view कि अगर ऐसा होगा तो स्मार्ट मनी क्या सोच रहा होगा, वो कहाँ पे, कहाँ पे ऑर्डर्स पड़े हुए हैं, किस तरीके से फ्लो चल रहा है। डेफिनेटली मुझे ऐसा देखिए, आप डीमार्ट के शेयर को डेफिनेटली हर कोई सोचेगा कि ये रिजल्ट अच्छा आया है, प्राइस ऊपर जाते ही बुकिंग हो सकती है, क्योंकि we are already in a danger area, we are already in over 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 bought region, over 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 तीन बार मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि देखिए मंथली, वीकली, डेली हर जगह पे हम टॉप पे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट। अगर मंथली पे टॉप पे है, चलिए वीकली और डेली पे हम 60 के अराउंड सपोर्ट भी ले रहे हैं, that is again a good opportunity, but हम तीनों पे टॉप पे हैं, जरा सोचिए। तो चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को, उम्मीद करता हूं आपको समझ में जरूर आया होगा। और स्मार्ट मनी फ्लो को समझने की कोशिश कीजिए, always understand the risk associated with your investment, with your trade. And मैं यही कहूंगा रिस्क मैनेजमेंट के बारे में अपने तक सीमित मत रखिए, अपने फ्रेंड सर्कल में, फैमिली सर्कल में अवेयर कीजिए रिस्क मैनेजमेंट के बारे में। And thank you, thank you for watching the video.